गुड मॉर्निंग बच्चों, इंग्लिश में हम आपको लेसन ट्वेल पढ़ा रहे थे, आज हम आपको इसमें next करवा रहे हैं, look at the pictures and fill in the blanks with words from the box, आपने ये जो picture बनी है, इसको देखने हैं और फिर आपने ये fill in the blanks बरने हैं और यहाँ पे आपको box में इसके option भी दिये ह हूँ है, अब जैसे देखिए, number one, the lady is sitting the bench, जो lady है, on the bench, कहा बैठी है, bench के उपर बैठी है, तो देखिए, यहाँ पे यह, on आएगा, यहाँ पे, the lady is sitting on the bench, next है, number two, the cat is hiding in the tree, जो cat है, वो, किस के अंदर है, देखिए, tree के अंदर है, यह hiding, चुप रही है, यह कहां है, tree के अंदर है, तो यहाँ पे, I and in आएगा, यह, in आएगा, number three, the dog is sitting beside the lady, जो dog है, lady के side में, beside में बैठा है, देखिए, beside है, तो यहाँ पे, आएगा, the dog is sitting beside the lady, next step, number four, the man is standing near the slide, जो man है, खड़ा है, यह, man खड़ा है, कहां पे, slide, इसके पाज, जूले के, पास, है, तो यहाँ पे के आएगा, near, near means past, तो यह, यहाँ पे, आएगा, next step, that boy is hiding behind the bushes, तो जो boy है, वो, किसके पीछे है, bushes, जाड़ियों के पीछे, यह, जो boy है, पीछे, behind means, पीछे, तो यहाँ पे यह, behind आएगा, behind, तो दा boy is hiding behind the bushes, six number है, the football is laying next to the bench, जो football है, कहां पड़ी है, दिखिए, next, bench के आगे, next, तो bench पे, वो पड़ी है, bench के, next, उसके आगे पड़ी है, तो बच्चों, यह, आपने, फिलिंदि ब्लैंक्स, इनको आपने, लर्म भी करना है, और इसमें, बुक में, भरना भी है, ओके बच्चों,